दोस्तों यह TFE Tech में आप लोग का स्वागत है दोस्तों अभी मैं आप लोग को दिखाने वाला हूँ आप लोग Redmi Note 4 में Magisk फाइल को कहीं से इंस्टिल करें और इसको कहीं से अप्टूडेट करें तो चलिए दोस्तों मैं आप लोग को दिखाती हूं मोबाइल के स्क्रीन पर क्लिक करना है यहां पर देखिए जो Macro ID है इस पर लगए कृणर दीज में आगर दोस्तों क्लिक नजी हो और आई इसी तरह के प्रोब्लेम दिखा रहा है आप लोग को क्या करना है यहां से ब्यक जाना है ब्यक्स चार्वायार ब्यक्र कर दीजिंग और यहां यह देखिए दोस्तों यहां पर TWRP recovery mode में आ गया है अभी इसको cancel कर देना है और यहां पर swipe कर देना है अभी दोस्तों आप लोग को क्या करना है इंस्टर बेक क्लिक करना है और यहां पर select storage में क्लिक करना है यहां पर देखिए मैंक्रो एक्टी काट्ट है इस पर click कर देजिए क्लिक करने का बदो के कर दिजियें और यहां पर देखिए दोस्तों में आज़ाए टु एटी टू बन जूरी जीरू जहे इस पर click कर दिजिए कि यहां बें देखें दोस्तों यह निस्टिल हो गया यहां बें रेड मार्क जो है वो रहने दीजिए कुछ भी प्रब्लेम नहीं है आप लोग यहां बें रिबूट कर दीजिए यहां पर देखिए दुस्तों मुवाइल जो है रीबूट हो गया है और यहां पर मैं आप लोग को देखा दियो यह देखें में इसको आप टूडेट करूंगा आप लोग देखिए इसको दूस्तों डाउलोड होने में कुछ चमय लग जाता है आप लोग वीडियो को देखती रहिए डाउलोड हो गया अभी इनेश्टल पर ट्लिक कर देना है यह लाउगर दीजिए यहां पर ओपेन कर दीजिए इसको देखें दोस्तों यह इनेश्टल हो गया है अभी इसको आप टूडेट करने से प्रोब्लम क्या हो सकता है आपका मूबाइल और नहीं हो सकता है किसलिए इसका जो एन्रेट बार्जन है वह सेबन है और यहां पर आप टूडेट देने में मूबाइल का प्रोब्लम आ सकता है इसलिए मैं इसको दोस्तों आप टूडेट नहीं करूंगा ऐसे ही रहने देंगा ऐसे ही आपनों काराम से सब कुस कर जाकते हैं कोई दिक्कत कि अन्रे यहूब